दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त लोकेश कुमार शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Bhardwaj chemistry, जिसमें आज हम लोग बात करने वाले हैं Chemical Bonding के संदर्भ में। दोस्तों, विभिन्न प्रकार के परमाणु अपना स्थायित्व प्राप्त करने के लिए आपस में इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण करते हैं या साझेदारी करते हैं या इलेक्ट्रॉन का पेयर डोनेट करके आपस में एक विशेष प्रकार के आकर्षण बल से बंध जाते हैं। ये विशेष प्रकार का आकर्षण बल रासायनिक बंध कहलाता है। देखिए, सामान्यतया परमाणु मुक्त अवस्था में स्थायी नहीं होता है। कई प्रकार के परमाणु मतलब एटम आपस में मिलकर अणु का निर्माण करते हैं, मतलब मॉलिक्यूल्स बनाते हैं। मतलब ये एक अट्रैक्शन फोर्स होता है जिसके कारण परमाणु मतलब एटम ये दो या दो से अधिक भी हो सकते हैं, आपस में मिलकर बंध का निर्माण करते हैं, उसे Chemical Bonding बोला जाता है। दोस्तों, अब हम बात करने वाले हैं रासायनिक बंध के प्रकारों के संदर्भ में, मतलब types of Chemical Bonding. देखिए, दो या दो से अधिक परमाणुओं के द्वारा अणु बनने पर इलेक्ट्रॉन का उपयोग किस प्रकार से किया जाता है, इसी के आधार पर रासायनिक बंध के टाइप्स होते हैं, जिसमें सबसे पहले हम लोग बात करेंगे Covalent Bond के संदर्भ में, मतलब सहसंयोजक बंध के संदर्भ में। इसके बाद हम लोग बात करेंगे आयनिक बंध के संदर्भ में, मतलब आयोनिक बॉन्डिंग। थर्ड हम लोग बात करेंगे उपसहसंयोजक बंध, जिसे बोला जाता है कोऑर्डिनेशन बॉन्डिंग। इसी प्रकार से आगे हम बात करेंगे हाइड्रोजन बॉन्डिंग और उसके बाद हम लोग बात करेंगे धात्विक बॉन्डिंग के संदर्भ में। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं सहसंयोजक बंध के संदर्भ में, जिसे बोला जाता है Covalent Bonding. देखिए, दो समान या असमान विद्युत ऋणी परमाणुओं के मध्य इलेक्ट्रॉन युग्म के साझे से बने बंध को सहसंयोजी बंध बोला जाता है। यदि उदाहरण की बात करें तो Cl2 H2। दोस्तों, यहाँ पर हम बंधित और अबंधित का मतलब समझ लेते हैं। देखिए, किसी अणु में उपस्थित वे इलेक्ट्रॉन युग्म जो बंध के निर्माण में भाग लेते हैं उन्हें बंधित इलेक्ट्रॉन युग्म बोला जाता है, मतलब बॉन्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। इसी तरीके से वे इलेक्ट्रॉन युग्म जो बंध के निर्माण में भाग नहीं लेते हैं उन्हें अबंधित या एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म बोला जाता है, मतलब लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। दोस्तों, यहाँ हम सहसंयोजक बंध के प्रकारों की बात करें तो ये तीन प्रकार के होते हैं, जिसमें सबसे पहले बात करते हैं एकल बंध के संदर्भ में। देखिए, जब दो परमाणुओं के मध्य एक इलेक्ट्रॉन युग्म का साझा होता है तो बने हुए बंध को एकल बंध बोला जाता है। यदि हम उदाहरण के तौर पर बात करें तो H2 और Cl2।
सबसे पहले बात करते हैं हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल के संदर्भ में। देखिए, जब एक हाइड्रोजन का परमाणु दूसरे हाइड्रोजन के परमाणु से एक एक इलेक्ट्रॉन का साझा करते हैं और इस प्रकार बना बॉन्ड Covalent Bond कहलाता है, जिससे H2 का फॉर्मेशन होता है। हाइड्रोजन में केवल एक प्रोटॉन की उपस्थिति होती है, यहाँ न्यूट्रॉन नहीं होता है। इसी प्रकार से यदि हम क्लोरीन मॉलिक्यूल की बात करें तो क्लोरीन के एक एटम के आउटर सेल में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं। इसी प्रकार से दूसरे क्लोरीन एटम के आउटर मोस्ट सेल में भी सात इलेक्ट्रॉन्स की प्रेजेंस होती है। जब ये इलेक्ट्रॉन्स का साझा करते हैं तो दोनों के पास आठ आठ इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं और ये स्टेबल फॉर्म में चले जाते हैं। तो इस प्रकार बना बंध सहसंयोजक या Covalent Bond कहलाता है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं द्विआबंध के संदर्भ में। देखिए, जब दो परमाणुओं के मध्य दो इलेक्ट्रॉन युग्मों का साझा होता है तो उनके बीच बने सहसंयोजी आबंध को द्विआबंध बोला जाता है। उदाहरण के तौर पर ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल। देखिए, ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल की यदि हम बात करते हैं तो ऑक्सीजन के एक एटम के आउटर मोस्ट सेल में छह इलेक्ट्रॉन्स की प्रेजेंस होती है। इसी तरीके से दूसरे ऑक्सीजन के एटम के आउटर मोस्ट सेल में भी छह इलेक्ट्रॉन्स की प्रेजेंस होती है। यहाँ ये दो दो इलेक्ट्रॉन्स का साझा करते हैं और डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन करते हैं और इस तरीके से ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल बनता है। यहाँ भी दोनों एटम के पास आठ आठ इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं और ये स्टेबल फॉर्म में चले जाते हैं। दोस्तों, अब हम बात करते हैं त्रिआबंध के संदर्भ में। देखिए, जब दो परमाणुओं के मध्य तीन इलेक्ट्रॉन युग्मों का साझा होता है, तीन इलेक्ट्रॉन युग्मों के साझे से बने बंध को त्रिआबंध बोला जाता है। उदाहरण के तौर पर नाइट्रोजन का मॉलिक्यूल। देखिए, यहाँ हम नाइट्रोजन मॉलिक्यूल की बात करते हैं। एक नाइट्रोजन एटम के आउटर मोस्ट सेल में पांच इलेक्ट्रॉन्स की प्रेजेंस होती है। इसी प्रकार से दूसरे नाइट्रोजन एटम के आउटर मोस्ट सेल में भी पांच ही इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। यहाँ तीन तीन इलेक्ट्रॉन्स मिलकर साझा करते हैं और ट्रिपल बॉन्ड का फॉर्मेशन करते हैं और इसी तरीके से N2 का फॉर्मेशन होता है। दोस्तों, इसी प्रकार से आप कार्बन डाइऑक्साइड वाटर में भी Covalent Bond का स्टडी कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे अधिक से अधिक शेयर करें, लाइक करें व चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.